Season two episode four start होता है और हमें दिखता है कि Mike अपने अपार्टमेंट में आया हुआ है। वो फ्रिज से एक पाउच निकालता है अपने फेस पर रखता है। उसका फेस बहुत ही ज़्यादा हर्ट हुआ होता है। ये कैसे हुआ अब ये एपिसोड में हमें दिखेगा। नेक्स्ट सीन में सॉल जिस पार्टनर्स के साथ काम कर रहा होता है उस पार्टनर के साथ उसकी मीटिंग हो चुकी होती है। इस मीटिंग में सॉल उन्हें उसकी एडवर्टाइजमेंट दिखा रहा होता है। सॉल उन्हें बोलता है कि मैंने बहुत ही कम पैसों में ये सब शूट किया था और अगर तुम्हें लग रहा होगा कि ये मैंने अच्छा नहीं किया तो मैंने बहुत ही कम लोगों को ये दिखाया था, पर हमें जो रिज़ल्ट मिले हैं वो बहुत ही अच्छे मिले हैं। कल और आज में हमने 200 क्लाइंट साइन किए हैं। वो सब उसे बताते हैं कि ये क्लाइंट्स के बारे में नहीं है, तुमने हमारे बैक के पीछे ये सब किया है, इसकी वजह से हम ये मीटिंग हमने रखी है। सॉल का बॉस उसे बोलता है कि हम एक फर्म है और हम कुछ रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे कुछ क्लाइंट है, अगर उन्होंने ये सब देखा तो हम ये क्लाइंट लूज़ कर सकते हैं, हम एक एड रन नहीं कर सकते। ये वो सॉल को बताते हैं। वो सॉल को वार्निंग देता है कि ये तुम्हारी स्ट्राइक वन और स्ट्राइक टू समझो, हम तुम्हें फायर कर सकते हैं पर हम अब नहीं कर रहे हैं। सॉल फिर वहाँ से चला जाता है। सॉल ने ये एड रन की होती है इसलिए किम भी ट्रबल में आ जाती है। हावर्ड, चक और किम की मीटिंग हो रही होती है। हावर्ड उसे बोल रहा होता है कि सॉल ने ये तुम्हें एडवर्टाइजमेंट दिखाई थी पर तुमने भी ये हमें नहीं बताया, तुमने ये अच्छा नहीं किया। किम उन्हें कुछ भी नहीं बताती। दोनों किम को बहुत ही डांटते हैं और फिर उसका फिर से डिमोशन वो कर देते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें Nacho और Mike दिखाया गया है। ये दोनों डिस्कस कर रहे होते हैं। Nacho उसे बोल रहा होता है कि तुम्हें अब टिको को मार देना है। वो उसे बोलता है कि हम संडे को कलेक्शन करने आते हैं। ये एक कैफ़े होता है जहाँ वो कलेक्शन कर रहे होते हैं। वो उसे प्लान बताता है कि जब हमारा कलेक्शन ख़त्म हो जाता है उस टाइम पर फिर तुम वहाँ आओ, वहाँ ज़्यादा गर्दी भी नहीं होगी, तुम वहाँ आओगे और फिर टुकू को शूट कर कर वहाँ से भाग जाओगे। Mike बोलता है अगर मैंने यहाँ कार पार्क की और मैंने पीछे कोई लग गया तो मैं ट्रबल में आ सकता हूँ। ये आइडिया उसे पसंद नहीं आ रहा होता। वो Nacho को बोलता है कि यही एक सोल्यूशन है। Mike उसे बोलता है कि तुम टुको को क्यों मारना चाहते हो, ये एक पुरानी बात है। टुको का एक अच्छा साथी था, उसका बहुत ही अच्छा फ्रेंड था, वो भी उसके लिए काम करता था। उन दोनों में टुको नशे करता था। जब टुको नशे करता है तो अपना माइंड लूज कर देता है। टुको को लगा कि वो उसके साथ गद्दारी कर रहा है, इसलिए उसने उसको मार दिया। उसने उसके सर पर गोली चलाई थी, उसकी पूरी स्कल फूट गई थी। उसके फ्रेंड की जो स्कल थी वो भी मुझे लगी थी, वो गोली के साथ मेरे छाती में घुस गई थी। वो उसे निशान दिखाता है। वो बोलता है कि टुको जब नशे करता है टुको बहुत ही डेंजरस होता है। वो Mike को समझाता है वो अब क्रिस्टल मेथ करने लगा है तो अब ये बहुत ही डेंजरस हो सकता है। Mike फिर अपना प्लान उसे बताता है। वो बोलता है कि मैं बहुत ही दूर से स्नाइपिंग कर सकता हूँ, मैं उसे बहुत दूर से मार दूंगा जब तुम उस शॉप से बाहर निकलोगे। Nacho बोलता है कि तुम्हें जैसा अच्छा लगेगा वैसा तुम कर सकते हो।
सॉल फिर किम से अपोलोजाइज करने के लिए उसके ऑफिस में आता है। वो जब उसके डेस्क पे आता है तब वो वहाँ नहीं होती। उस वहाँ जॉब करने वाली उसे बोलती है कि उसका डिमोशन हो गया है। सॉल फिर वहाँ जाकर उससे अपोलोजाइज करता है। सॉल उसे बोलता है कि मैं हावर्ड से बात कर सकता हूँ, मैं उसे बता दूंगा कि तुम्हें इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। किम उसे बोलती है कि तुमने ऐसा कुछ भी किया तो हमारे बीच में जो रिलेशनशिप है वो ख़त्म हो जाएगी। सॉल उससे पूछता है कि अब ये ख़त्म नहीं हुई है, उसे डाउट हो रहा होता है। सॉल को ये सुनकर ज़रा अच्छा लगता है। सॉल किम की नहीं सुनता और वो चक के पास आता है। वो चक को बोलने वाला होता है कि सॉल का इसमें कुछ भी हाथ नहीं है, पर वो जब चक के घर में आता है सीरियस कंडीशन में होता है, उसे दर्द हो रहा होता है। सॉल उसे पानी वगैरह देता है। सॉल उसके साथ ही रात भर वहाँ रुकता है। चक जब सुबह उठता है तो वो उसे बोलता है कि अब मुझे अच्छा लग रहा है। सॉल उसे समझाता है कि किम को कुछ भी नहीं पता था। चक हैरान होता है और बोलता है कि उसने कुछ ना कुछ तो बोल देना चाहिए था। चक को उसकी गलती का एहसास होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि माइक गन की शॉपिंग कर रहा होता है। ये जो गन उसे सेल करने वाला होता है ये हमें पहली बार breaking bad में भी दिखा था। वॉल्टर जो सीरीज़ के फिनाले में गन यूज़ करता है, ये गन भी वॉल्टर को इसने ही सप्लाई की थी। माइक उससे स्नाइपर बाय कर रहा होता है। थ्री टाइप्स के स्नाइपर वो उसे दिखाता है। माइक को ये स्नाइपर्स देखकर सेटिस्फैक्शन नहीं होता है। फिर माइक उसे बोलता है कि मैंने प्लान चेंज कर लिया है। सॉल चक के पास होता है तो वो उससे बोलता है कि क्यों तुम्हें मैं लॉयर हूँ ये पसंद नहीं आता। उसे बोलता है कि तुम हमेशा से एक जो कॉन मैन थे और तुम अगर ये लॉ में करोगे तो इसमें लोग हर्ट हो सकते हैं। सॉल उसे बोलता है कि तुम मुझे इतना हेट करते हो तो तुम मुझे बता दो, मैं ये जॉब छोड़ दूंगा, पर तुम्हें ये एडमिट करना चाहिए। अगर चक ने एडमिट किया ये फेलनी हो सकती है, इसलिए चक ये एडमिट नहीं करता। एक सीन में हमें माइक और नाचो की मीटिंग हुई दिखती है। माइक उसे बोलता है कि अगर टुको का तुम्हें प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो उसे मार देना ये अच्छा सोल्यूशन नहीं है। अगर कार्टेल को ये पता चल गया तो तुम्हारे पीछे आ सकते हैं और तुम बहुत ही ट्रबल में हो सकते हो। नाचो उसे बोलता है कि मेरे पास दूसरा ऑप्शन भी नहीं है। माइक उसे बोलता है कि मेरे पास एक ऑप्शन है जिससे टुको जेल में चला जाएगा और तुम पर कोई शक भी नहीं करेगा। ना, नाचो बोलता है कि टुको अगर जेल में चला गया तो वो मुझे भी पकड़ सकते हैं और हम दोनों एक ही सेल में अगर हो गए और टुको को ये पता चल गया तो टुको मुझे मार सकता है। माइक उसे बोलता है कि ये सब नेचुरल लगेगा, पुलिस का तुम पर शक भी नहीं जाएगा। फिर नेक्स्ट दिन हमें पुलिस को कॉल करता हुआ माइक दिखता है। ये पुलिस को एक लोकेशन देता है जहाँ टुको और नाचो कलेक्शन कर रहे होते हैं। वो वहाँ बोलता है कि यहाँ एक गैंगस्टर एक आदमी को बहुत ही मार रहा है। फिर वो उस कैफ़े में आता है और टुको की गाड़ी को धक्का दे देता है। टुको की गाड़ी पर स्क्रैच आ जाता है। माइक फिर अंदर आता है और ऑर्डर दे रहा होता है।
वो कैश ये ऑर्डर देता है। टुको उसके पैसे भी देखता है। टुको उसे बोलता है कि तुमने मेरे कार को स्क्रैच कर दिया है। Mike Mike बोलता है मुझे पता नहीं कि मैंने एक स्क्रैच किया है। फिर टुको उसे वो दिखाने के लिए बाहर लेकर आता है। Mike बोलता है कि मैं इंश्योरेंस से इसे पे करवा सकता हूँ, मेरा अच्छा सा इंश्योरेंस है जो इसका ख्याल रख लेंगे। टुको बोलता है कि मुझे इंश्योरेंस नहीं चाहिए, तुम मुझे डायरेक्टली पे कर सकते हो। Mike उसे बोलता है कि ये जो सब पैसे हैं मेरे पेंशन के हैं, ये मेरे पूरे महीने के लिए मुझे यूज़ करने हैं, ये पैसे मैं तुम्हें नहीं दे सकता। टुको फिर Mike को अपना वॉलेट देने के लिए प्रेशराइज करता है। Mike जब वो वॉलेट उसे देता है तब वो उसका कॉलर पकड़ लेता है, वो उसे छोड़ता ही नहीं, तो टुको उसे बहुत ही मारता है। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है। पुलिस के सामने भी Mike उसे उकसाता है और वो Mike को वहाँ मारता है। फिर पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है। रात में Nacho और Mike की मीटिंग होती है। Nacho उसे बोलता है कि तुमने ये जो एफर्ट्स लिए, इससे हाफ एफर्ट्स में तुम टुको को मार सकते थे, तुम्हें जो मार पड़ी वो भी नहीं पड़ती। जब टुको जेल से बाहर निकलेगा तो वो तुम्हें छोड़ने वाला नहीं। Mike बोलता है कि वो पाँच दस साल के लिए जेल में ही सड़ने वाला है। Mike वो उतना केयर नहीं करता। फिर Mike अपने पैसे लेकर अपने घर आ जाता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।